साइकलोन ने भारत के 30 खेत्र को विशेश करके पूर्विक खेत्र को प्रभावित किया और उसमें भी सबसे ज़्यादा दुस्परणाम पश्चिम बंगाल के हमारे भाईयों भानों को पश्चिम बंगाल के नागरीकों को यहां के संपति को बहुत हानी पहुंचाई साइकलोन की संभावनाओं से लेकर के लगातार मैं इससे संबन्दी सभी लोगों से संपर्ग में था 12 सरकार भी सतत राज्य सरकार के संपर में थी साइकलोन का नुक्षान कम से कम हो इसके लिए जो भी आवश्यक कदम उठाने चाहिए उसके लिए राज्य सरकार और केंद्र सरकार ने मिल करके वर्सक प्रयास किया लेकिन उसके बावत उत्वी करिब करिब 80 लोगों के जीवन हम नहीं बचा पाए इसका हम सब को दूख है जिन परिवारों ने अपना स्वजन खोया है उनके प्रती केंद्र सरकार, राज्य सरकार और हम सब की समवेदनाय है और इस संकट की घड़ी में हम उनके साथ है संपत्ति का भी नुक्षान काफी होता है चाहे अग्रिकल्चर हो चाहे पावर सेक्टर हो चाहे टॉली कॉम्मिनिकेशन हो चाहे घरों का उजड़ जाना हो अनेक प्रकार का, चाहे वह इन्फासेक्टर का हो चाहे व्यापार जगत से लोग के जुड़े हुए हो चाहे ठेतिक शत्र से जुड़े हुए हर किसे को नुक्षान होता है आज मैंने हवाई निरिक्षन करके बारीकी से इस प्रभावग्रस विस्तार को मुख्यमंत्री जी के साथ गवर्नर स्री के साथ दोरा करके उसको देखा है अभी राज्य सरकार ने और मुख्यमंत्री जी ने विस्तार से मेरे सामने जो भी प्रांथमी काकलन है, उसका व्योरा दिया है, हमने ताइक किया है कि हो सके उतना जल्द, डिटेल में सर्वे हो, क्रिशी का हो, पावर सेक्टर का हो, गैली कॉम्मिनिकेशन का हो, घरों की जोस्तिती है, इंफ्रा सेक्टर की जोस्तिती है, केंद्र सरकार की तरफ से भी तदकाल एक टीम आएगी, और वो टीम इन सभी छेत्रों में सर्वे करेगी, और हम मिल करके रियेवरिटेशन हो, रिस्टोरेशन हो, रिकंस्ट्रक्शन हो, उसकी व्यापक योजना बना करके, बंगाल की इस दुख की घड़िव हैं, हम पूरा-पूरा साथ देंगे, सहयोग देंगे, और बंगाल जद से जल खड़ा हो जाए, बंगाल जब से जल तेजगती से आगे बढ़े, इसके लिए भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके काम करेगी, और जो भी आवश्रक्ताए होगी, उन आवश्रक्ताओं को पूर्ण करने के लिए, भारत सरकार के जो भी निती नियम है, उसका पूरी तरह उप्योग करते हुए, पस्चिम मंगाल के मदद में हम खड़े रहेंगे, अभी ततकाल जो इस संकट की घड़ी में राज्य सरकार को कठेना ही नहीं हो, इसके लिए एक एडवांस आसिस्टंस के रूप में एक हजार करोड रुपिया बारत सरकार के दरब से ववस्ता की जाएगी, प्रदानमंत्री राहत कोच से दो लाग रुपिया और जिन लोगों को इंजरी भी हैं, उनको पचास जाए रुपिया तक की सहाईता देने का भी हम प्रदानमंत्री राहत कोच से करेंगे, पूरी दुनिया एक संकट से जूज रही है, भारत भी लगाता कोरोना वाइरस के खिलाब लड़ाई लड़ रहा है, कोरोना वाइरस की लड़ाई में जीतने का मंत्र और साइकलोन में जीतने का मंत्र दोनों पुरी तरह एक दूसरे के अपोजीट है, कोरोना वाइरस से लड़ने का मंत्र है जो जहां है वही रहे जरुरत नहीं हो तब तक घर से बाहर न निकले और जहां भी जाए दूर गज की दूरी बनाए रखे लेकिन साइक्लोन का मंत्र है कि साइक्लोन आ रहा है जल्दी से जल्दी सुरक्षी स्थल पर अब सिफ्ट कर जाईए वहाँ पर पहुंचने का प्रयास कीजिए अपना घर खाली कीजिए यानि दोनों अलग अलग पकार की लड़ाईयां एक साथ पस्चिम मंगाल को लड़ने पड़ी है लेकिन उसके बावजुद भी ममता जी के नेत्रुत में राजय सरकार ने बर्सक प्रयास किया है भारत सरकार ने भी लगातार उनके साथ रह करके इस संकड की घड़ी में जो भी आवशक जो एडवांस पर करने योग्य था जो उसी समय करने का योग्य था और ज उसको भी पुरा करने का हम प्रयास करेंगे आज समगर देश को जिन के लिए गवरव है ऐसे राजा रामनोहन राई जी की जन्व जैनती है और उस समय मेरा पश्चिम मंगाल की इस पवित्र धर्ति पर होना मेरे मन को छूने वाली बात होती है लेकिन संकट की घड़ी से हम जूज रहे हैं तब मैं तो इतना ही कहूँगा कि राजा रामनोहन राई जी हम सब को आशिरवात दें ताकि समायनुकुल समाज परिवर्तन के जो उनके सपने थे उनको पूरा करने के लिए हम मिल बैठ करके मिल जुल करके एक उजवल भविश्य के लिए भावी पीड़ी के निर्मान के लिए समाज उधार के अपने कामों को निरंतर जारी रखेंगे और वही राजा रामनोहन राई जी को उत्तम स्रद्धानली होगी मैं मेरे परसिम मंगाल के सभी भाईयों बेनों को भी स्वाच दलाता हूं कि संकट की घड़ी मैं पूरा देश आपके साथ है भारत सरकार कंदे से कंदा मिला करके आपके साथ आने वाले सभी कामों बे खड़ी रहेगी इसी संकट की घड़ी के समाज आप सब से मिलने आया हूं लेकिन कोरोना वाइरस के कारण सब नागरिकों से तो नहीं मिल पार रहा हूं मन में एक कसक तो रह जाएगी यहां से मैं आज उड़िशाएगी और जाऊंगा और वहां भी हवाई निरिक्षा करूंगा वहां के माने मुख्यमितरी जी से वहां के सरकार से बाच्चित करूंगा मैं फिर एक बार पश्चिम मंगाल की इस दुख की घड़ी में मैं आपके साथ हूँ जल्द से जल्द आप इस संकर से भार रिख ले इसके लिए मैं पूरी तरह आपके साथ रहूँगा बहुत बहुत धन्यवाद जायाँ एकमालाई प्रॉपाइट जाए यहाँ नहीं जे आपके साथ हम यहाँ